हेलो स्टूडेंट्स, कॉमर्स की इस क्लास में मैं मोहम्मद SARFARAZ NAWAZ आपका वेलकम करता हूं। तो आज की हमारी क्लास होगी स्टॉक एक्सचेंज ऑपरेटर्स के बारे में। स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है और उसके क्या मीनिंग है ये आप लोग जानते ही होंगे। स्टॉक एक्सचेंज के बारे में एक अलग सा वीडियो लिया गया था जिसमें स्टॉक एक्सचेंज को डिटेल में एक्सप्लेन किया गया था। तो आज का जो टॉपिक है वो स्टॉक एक्सचेंज से ही रिलेटेड है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि स्टॉक एक्सचेंज में क्या होता है। स्टॉक एक्सचेंज में सेकेंड हैंड सिक्योरिटीज़ का सेल परचेस होता है, जहां पर लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं। सिक्योरिटीज़ को ख़रीदा जाता है और बेचा जाता है। और इन्वेस्टर्स ये चाहते हैं कि उन्होंने जो इन्वेस्टमेंट किया है उनके इन्वेस्टमेंट्स का रिटर्न मिले या फिर उनके इन्वेस्टमेंट्स की वैल्यू बढ़े। यही सोचकर इन्वेस्टर्स क्या करते हैं, यही सोचकर इन्वेस्टर्स शेयर मार्केट में अपना पैसा लगाते हैं और सिक्योरिटीज़ को ख़रीदते हैं। तो आज के हमारी ये क्लास स्टॉक एक्सचेंज से ही रिलेटेड है और आज की इस क्लास में हम बात करेंगे स्टॉक एक्सचेंज ऑपरेटर्स की। ऑपरेटर्स का क्या मतलब हुआ? ऑपरेटर्स का मतलब चलाने वाले। अब स्टॉक एक्सचेंज ऑपरेटर्स का मतलब स्टॉक एक्सचेंज को चलाने वाले। आज की इस क्लास में हम जानेंगे कि स्टॉक एक्सचेंज ऑपरेटर्स कौन होते हैं और वो क्या काम करते हैं और कैसे काम करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं stock exchange operators. Stock exchange operator कोई भी आदमी हो सकता है या एक ग्रुप हो सकता है या फिर एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन हो सकता है, और जिनके पास दो अहम चीज़ें होती हैं, एक होता है पैसा और दूसरा होता है पावर। यानी कि इन दो चीज़ों पर, कौन सी चीज़ें? पैसा और पावर पर वो स्टॉक एक्सचेंज को ऑपरेट करते हैं। तो अब बात करते हैं पैसे की। तो इनके पास कितना पैसा होगा? इनके पास हज़ारों, लाखों, करोड़ों रुपए रहेंगे और बहुत ज़्यादा पैसा रहेगा और कई करोड़ों की जायदादें होंगी, यानी कि बेहिसाब पैसा रहेगा। अब किसी आदमी के पास इतना पैसा है या फिर एक ग्रुप के पास है या फिर कोई एक इंस्टीट्यूशन के पास है, तो क्या वो अपने पैसे को यूं ही खुला छोड़ देंगे, यूं ही पड़ा रहने देंगे? वो ऐसा नहीं करते।
तो वो क्या करेंगे? वो पैसे से पैसे को बढ़ाना चाहेंगे और STOCK MARKET उनके लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म होता है। और जहाँ पर वो रिस्क लेंगे, पैसा लगाएँगे और पैसा बनाएँगे। और ये ख़ानदानी पैसे वाले लोग होते हैं, मतलब यानी कि उनके कई जनरेशन से पैसा बहुत ज़्यादा होता है। ये बहुत बड़े बिजनेसमैन हो सकते हैं या फिर बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हो सकते हैं। और दूसरी चीज़ उनके पास होती है पावर। पावर का मतलब इन्फ्लुएंस। अब जाहिर सी बात है, जब इतना सारा पैसा रहेगा तो ऑटोमेटिकली इन्फ्लुएंस तो होगा ही। और ये इन्फ्लुएंस पॉलिटिकल भी हो सकता है, जो सबसे बड़ा इन्फ्लुएंस माना जाएगा। तो समझे स्टॉक एक्सचेंज ऑपरेटर्स कौन लोग होते हैं? यानी कि वो लोग जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है और वो पैसे से पैसे को बढ़ाना चाहते हैं, और जिनके पास इन्फ्लुएंस भी बहुत ज़्यादा है। ये अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए शेयर प्राइसेस को बढ़ाते हैं और कम करते हैं। यानी कि जहाँ पर उनको फ़ायदा समझ में आ गया उस शेयर के प्राइसेस को बढ़ा देते हैं, और जहाँ पर शेयर प्राइसेस के को कम करने में भी इनका इख्तियार होता है। यानी कि जहाँ पर इनको अपना ज़ाती फ़ायदा, पर्सनल गेन नज़र आता है, वो लोग ये काम करेंगे, चाहे प्रॉफिट हो या लॉस हो दूसरों का, मगर अपना ज़ाती फ़ायदा होना चाहिए। यानी कि अगर शेयर प्राइसेस को बढ़ाने से उनका ज़ाती फ़ायदा हो रहा है तो वो क्या करेंगे, वो शेयर प्राइसेस को बढ़ा देंगे। और अगर शेयर प्राइसेस को कम करने में भी अगर उनको प्रॉफिट मिल रहा है, उनका अपना ज़ाती फ़ायदा हो रहा है, तो वो क्या करेंगे, वो शेयर प्राइसेस को गिरा देंगे। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ऑपरेटर्स अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए शेयर प्राइसेस को मैनिपुलेट करेंगे, शेयर प्राइसेस को कम करेंगे या फिर ज़्यादा करेंगे, मैनिपुलेट करेंगे, रद्दोबदल करेंगे और अपना ज़ाती फ़ायदा हासिल करेंगे, पर्सनल गेन हासिल करेंगे। ऊपर आने वाले शेयर्स को नीचे लाते हैं और नीचे आने वाले शेयर्स को ऊपर लाते हैं। यानी कि ख़ुद के फ़ायदे के लिए, अपने पर्सनल गेन के लिए वो ऐसा करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाया जा सके। किसके लिए प्रॉफिट कमाना? खुद अपने लिए प्रॉफिट कमाना, दूसरों के लिए नहीं। किसके लिए करेंगे वो ऐसा? वो खुद अपने लिए ऐसा करेंगे।
ऑपरेटर्स किस तरह शेयर प्राइसेस को बढ़ाते हैं और कम करते हैं, उसके बारे में अब हम थोड़ा डीपली उसको जानेंगे। अब देखिए कि कोई एक कंपनी है, एक्स वाई जेड कंपनी है, और जिसका शेयर प्राइस बहुत कम है और बहुत सस्ता है। अब कंपनी चाहती है कि उसका शेयर प्राइस बढ़े, उसके शेयर प्राइसेस का दाम बढ़े। तो अब कंपनी क्या करेगी? तो अब कंपनी अपने प्रमोटर्स को ऑपरेटर्स के पास भेजेगी। अब आप सोच रहे होंगे कि अब ये ऑपरेटर्स में प्रमोटर्स कहाँ से आ गए? वो लोग जो कंपनी के बारे में सोचते हैं और कंपनी को चलाते हैं, कंपनी को आगे बढ़ाना चाहते हैं, कंपनी की तरक्की चाहते हैं, उसका डेवलपमेंट चाहते हैं, तो उन लोगों को हम क्या कहेंगे? उन लोगों को हम प्रमोटर्स कहेंगे। तो अब कंपनी क्या करेगी? तो अब कंपनी अपने प्रमोटर्स को ऑपरेटर्स के पास भेजेगी। और ये प्रमोटर्स बहुत ही होशियार होते हैं, बहुत ही चालाक होते हैं। और वो लोग क्या करेंगे? वो एक ऑफ़र पेश करेंगे। किसको पेश करेंगे? ऑपरेटर्स को एक ऑफ़र पेश करेंगे कि हम हमारी कंपनी के कुछ शेयर्स आपको फ्री में दे देंगे, तो उसके बदले में आप हमारी कंपनी के शेयर प्राइसेस को बढ़ा दीजिए बोलकर। और उसके साथ साथ कभी-कभी वो लोग पैसा भी ऑफ़र करते हैं। तो इससे क्या होगा? इससे ऑपरेटर्स लालच में आ जाएंगे, ग्रीडी बन जाएंगे वो लोग कि कंपनी के शेयर्स फ्री में मिल रहे हैं और उसके साथ साथ पैसा भी मिल रहा है। और काम क्या करना है? काम सिर्फ इतना है कि उस कंपनी के शेयर के प्राइसेस को बढ़ाना है, बढ़ाकर बताना है, ताकि लोग उस कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर सकें, उस कंपनी के शेयर्स को ज़्यादा कीमत पर ख़रीद सकें। तो समझ रहे हैं आप कि किस तरीके से ऑपरेटर्स अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए शेयर प्राइसेस को बढ़ा रहे हैं। तो समझ में आया ऑपरेटर्स क्या होते हैं? ब्रोकर्स को और जॉबर्स को, किसको? ब्रोकर्स को और जॉबर्स को STOCK MARKET के मेन ऑपरेटर्स माना जाता है। यानी कि ये लोग शेयर प्राइसेस में मैनिपुलेट करते हैं, शेयर प्राइसेस को कम करते हैं या ज़्यादा करते हैं, ये इनके हाथ में होता है। ऐसा करने में वो सिर्फ अपना ज़ाती फ़ायदा देखते हैं, अपना पर्सनल गेन देखते हैं।
अब ब्रोकर्स क्या होते हैं ये आप लोग जानते ही होंगे। ये एक आम से एजेंट्स होते हैं जो कमीशन के बेसिस पर काम करते हैं। इनको काम के बेसिस पर कमीशन दिया जाता है। स्टॉक एक्सचेंज के रजिस्टर्ड मेंबर्स ब्रोकर्स होते हैं। स्टॉक एक्सचेंज में ब्रोकर बनने के लिए उनको स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर्ड कराना पड़ता है ताकि ये वहाँ पर काम कर सकें। कौन सा काम? सिक्योरिटीज़ को ख़रीदने का और सिक्योरिटीज़ को बेचने का काम, जिसकी बेसिस पर उनको कमीशन मिलता है। ये वो किसके लिए करते हैं? ये वो अपने क्लाइंट्स के लिए करते हैं या फिर अपने इन्वेस्टर्स के लिए करते हैं या फिर पब्लिक के लिए करते हैं। तो क्या करते हैं? सिक्योरिटीज़ को ख़रीदते हैं और बेचते हैं और कमीशन हासिल करते हैं। तो समझ में आया? अब अब शेयर्स को सेल परचेस करने का काम कौन करेंगे? ब्रोकर्स करेंगे। यानी कि इनके हाथ में शेयर्स को ख़रीदना भी है और शेयर्स को बेचना भी है। तो क्या ये आसानी से मैनिपुलेट कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल, ये शेयर्स को आसानी के साथ मैनिपुलेट कर सकते हैं, शेयर के प्राइसेस को बढ़ा सकते हैं और शेयर्स के प्राइसेस को घटा भी सकते हैं। वो ऐसा क्यों करेंगे? वो अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए ऐसा करेंगे। ये तो हो गए ब्रोकर्स। अब दूसरे हैं जॉबर्स। ये कौन होते हैं? ये भी स्टॉक एक्सचेंज के रजिस्टर्ड मेंबर्स होते हैं और ये खुद ही अपने लिए सिक्योरिटीज़ को ख़रीदते हैं और सिक्योरिटीज़ को बेचते हैं और सिक्योरिटीज़ की कीमतों को बढ़ाकर बेच देते हैं और अपने लिए प्रॉफिट कमाते हैं। तो समझ में आया आपको कि स्टॉक एक्सचेंज में किस तरीके से काम हो रहा है। यानी कि एक कंपनी को अपने शेयर्स के प्राइसेस बढ़ाने हैं तो कंपनी क्या करेगी? तो कंपनी अपने प्रमोटर को ऑपरेटर्स के पास भेजेगी। ये ऑपरेटर्स कौन हैं? ये बहुत बड़े लोग होते हैं जिनके पास पैसा भी होता है और इन्फ्लुएंस भी होता है, पावर भी होता है। और अगर वाकई में देखा गया तो पूरे स्टॉक एक्सचेंज को ऑपरेटर्स ही चलाते हैं। कंपनी ने अपने प्रमोटर के ज़रिए ऑपरेटर को कुछ ऑफ़र्स किए। ऑफ़र्स कैसे किए कि हम हमारी कंपनी के इतने शेयर्स आपको फ्री में दे देंगे और उसके साथ उनको कुछ पैसों का भी लालच दिया गया। किसको दिया गया? ऑपरेटर्स को दिया गया। किसने दिया? कंपनी के प्रमोटर्स ने दिया। ऑपरेटर्स के पास बहुत ज़्यादा ब्रोकर्स होते हैं और जॉबर्स होते हैं और ऑपरेटर्स इनसे कुछ सेटिंग कराकर शेयर प्राइसेस को बढ़ा देते हैं।
अब फ़र्ज़ कीजिए कि कंपनी के प्रमोटर ने अपना एक शेयर जो दस रुपये का है ऑपरेटर को दे दिया। अब ऑपरेटर क्या करेगा? अब ऑपरेटर अपने किसी एक ब्रोकर को वो दस रुपये के शेयर को बारह रुपये में बेचेगा और दूसरा ब्रोकर क्या करेगा? पहले वाले ब्रोकर से पंद्रह रुपये में ख़रीदेगा। अब तीसरा ब्रोकर उससे बीस रुपये में ख़रीदेगा और एक काम ऐसे ही चलते रहेगा, यानी एक ब्रोकर बेचेगा, दूसरा ब्रोकर ख़रीदेगा। शेयर्स के प्राइसेस को बढ़ाकर बेचते हैं। तो इससे क्या होगा? तो इससे ये होगा कि लोग समझते हैं, अरे फलां कंपनी के शेयर्स बढ़ रहे हैं, देखो थोड़े दिन पहले वो कंपनी का शेयर जो है दस रुपये में था और बढ़ते बढ़ते उसकी कीमत सौ रुपये हो चुकी है और ये कंपनी तेज़ी से ग्रोथ कर रही है और इसका प्रॉफिट भी बहुत अच्छा रहेगा। ये सोचकर लोग शेयर ख़रीदना शुरू कर देते हैं। तो देखा आपने कि किस तरीके से ऑपरेटर्स अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए शेयर प्राइसेस को बढ़ा देते हैं और दस रुपये के शेयर को सौ रुपये में बेच डालते हैं, यानी कि वो अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए शेयर प्राइसेस को मैनिपुलेट करते हैं। और जिन्होंने दस रुपये का शेयर सौ रुपये में ख़रीदा है उनके लिए तो नुकसान हो गया। क्यों? क्योंकि उनको अब कोई ख़रीदार नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि कोई ख़रीदार है ही नहीं, क्योंकि ब्रोकर्स आपस में मिल गए और एक दूसरे को शेयर परचेस करते रहे और शेयर सेल करते रहे, आपस में शेयर्स का सेल परचेस चलता रहा और मासूम इन्वेस्टर्स को धोखा देकर अपना प्रॉफिट कमा कर ले गए। और जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है उनका तो पूरा नुकसान हो गया, क्योंकि उनको शेयर, उनके शेयर्स को अब कोई नहीं ख़रीदेगा, क्योंकि उनके शेयर की मार्केट में उतनी वैल्यू है ही नहीं। दस रुपये थी वैल्यू, सौ रुपये में इन्होंने ख़रीद लिया। अब बाद में वो कितने में बेचेंगे? बाद में सौ रुपये में वो नहीं बिकेगा, कम में बेचना पड़ेगा, फिर वाकई में दस रुपये में आ जाएंगे वो लोग। तो इससे उनको नुकसान हो गया। तो ये था आज का हमारा टॉपिक स्टॉक एक्सचेंज OPERATORS के बारे में। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का ये क्लास समझ में आई होगी। तो अब हम हमारी इस क्लास को यहीं पर ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you.